भारत के मुख्य राच्चों में से तमिलनाडू भी एक राच्चा है तमिलनाडू में बारिश के भरोसे ही खेती होती है सभी तरफ हर्याली ही हर्याली है ऐसी ही एक जगा है टैंजोर जहां साल में तीन फसल होने से तीन साल तक आराम से बैट कर खा सकते हैं लेकिन ये सब फूपकाल है, आज यहां के लोग पानी की एक एक बूंद के लिए तरस रहे हैं, इस साल नहर में पानी आएगा या नहीं है, यह सोचकर यहां के किसान बहुत चिंतित हैं, यहां के लोग हर महमान को पेट भर खाना देते थे, और महमान को खाते देखकर पानी चाहिए, चुंप नहीं बूठंगा चुंप नहीं बठंगा आग़ार शुप नहीं रही है, जह लोग जायका उठेव सब लोग बहलेग घाते देका जाएं, घ्रका नाडरा हिए, अबर दो खपने टो रखंगा नहीं बूर मूर्ए पूरी करो, पानी चाहिए, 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 पानी साहब आप पानी के लिए अंदोलन कर रहे हैं अच्छी वात है हम समझते हैं उपर से जैसा बोलते हैं हम वैसा ही करते हैं वो क्या है साब आप अंदूलन बंद करिए ये आपके लिए अच्छा है नहीं तो क्या करोगे जल में बंद करोगे सब को अंदर बंद कर दो लकिन हमारी मांगे जारी रहेगी साब जब कलेक्टर और विडियो बुलाए तो मुझे लगा कि कोई हल जरूर निकालेंगे लेकिन ऐसा नहीं है जब तक नया हमें नहीं मिल जाता हम अंदूलन जारी रखेंगे सुनिये सुनिये मेरी बात सुनिये मंद्री जी कब नहीं जाएंगे वो कभी भी जा सकते हैं लेकिन उनको यहां रहना पसंद है क्या आपने उस आदमी से बाते की बहुत कोशिश किये सर मगर वो अंदूलन बंद नहीं करेंगे बातचित करते हैं वक्त वो उठकर चले आप लोगों को सरकार इतनी बड़ी बड़ी पोस्त क्यूं देती है मेरी तो समझ में नहीं आता है पीजिये दुरई सिंगम तुम तुरंत उस आदमी को यहां बुलाओ ठीक है बहिया आईये साहब नमस्ते रहिए आप 65 साल के हैं इस उमर में भी जनता और देश के लिए आप राद दिन सेवा में लगे रहते हैं आप सुखी रहिए सर मैं तो सुखी हूँ तुमको मुझसे बात करने तेसे लिए बुला है ना बोलो कुछ नहीं सर आप इस उमर में भी तकलीफ उठा रहे हो इसलिए मुझे भी तकलीफ हो रही है बाइपास के बाजू में दस एकड़ जमीन है और उसके बीच में घर है आप जब भी वहां मोटर डालेंगे ना तो पानी भरपूर मिलेगा आपको अगर आप बाकी की जिंदगी उस घर में रहकर बिताएंगे ना तो आप भी सुखी रहेंगे और मैं भी अपने घर में सुखी रहूंगा इस उमर में तुम हमको जमीन देखके धोका दे रहे हो यह अंदोलन के तुमारे लिए मेरे लिए है अजारों साल से गुलामी करते करते जो एक वक्त की रोटी नहीं कह सकता है उसके लिए अंदोलन है जब उनको रोटी मिल जाएगी तो अंदोलन बंद कर दूँगा नहीं तो आखरी सास तक अंदोलन जारी रहेगी हम चलता है कि मरने वाले को भला क्या हम रोग सकते हैं अब दुराई हां तरा राना हो ताना को बलाओ जी भाई कि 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 कौन हो तुम लोग कि तुम लोगों को क्या चाहिए तुमारे पास क्या है कि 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 तुम कि कि ऩ कि बाल... इस देश में जन्ता के हग के लिए लड़ने वालों का यही अंजान होता है ऐसे कई लोग आये हैं लेकिन उन सब की भी यही हाला था फिर भी आंदोलन करने वालों की कभी भी कमी नहीं रही और इसी में शामिल है जिए बही हम्सकते हैं आभे पुर्णानों आपको आपके लिए जाँ निया में पिर्णाना के लिए जाँ आपके लिए में अजाना। यह क्या राना टाना आरा है अबे उठना आरे बाहर नित्या कु मार रहे हैं ओठना अरे बाहर आना ताना के आदमी नित्या कु मार रहे हैं चल उठो ना जाबे सोग या तो तु कुम्ब करण है तेरे उठते उठते बापना काम कर देंगे अरे यार बाप यो हो हो इदунд अड़ एलिस बाप याल याप याल या उन्हाल खर चुछ है खर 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 मनीशा, कॉलेज जानी का वक्त हो गया माम मुझे भी कॉफी दो ये लो अभी तक नहीं उठी कितने बार बोलना पड़ता है कॉफी रखी ओ, ठंडा हो जाएगा इंड़ने अच्छाम करे शथ, कॉले जला, क्या भी द्याल करे करे भी का भी देओ The subscriber you have called is busy the subscriber you have called is busy at this moment मा नाश्ता लाओ मा जल्दी लाओ मा हाँ हाँ तुम देर तक सोगी और जाते वक पैर में पंक लगा के चिखोगी थोड़ा जल्दी उठना चाहिए खाओ तुम भी जल्दी खाओ मा पानी खाओ बस मा पानी दोना मा में कॉलेज के लिए जा रही हूँ अब्ट करो थे जितो पर आपर हुआ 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 है फोन डाहिल करना बंद नहीं करोगी तुम फोन चालू रखके बंद नहीं कर सकते क्या जब देखो फोन बिजी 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 तुम्हारा फोन भी रहता है हमेशा बिजी बिजी उंगलियों को थोड़ा आराम दिया करो तुम भी अपनी उंगलियों को आराम दो मैं तुम्हें ही फोन कर रहा था मैं भी तुम्हें ही कॉल कर रही थी ठीक है तुम हो कहाँ तुम किदर हो मैं कॉलेज के इंट्रेंस में हूँ मैं भी कॉलेज इंट्रेस में हूँ जोट मत बलो तुम किदर हो सुबा सुबा बात करनी थी तुमको भी सुबा सुबा बात करनी थी बात करने का दिल कर रहा था मुझे भी तुमसे बात करने का मन कर रहा था टाइम हो गया तुम क्लास में जाओ मालिक आप खेसी अड़ा है। मैं अच्छा हूँ तुम की से हो। मैं अच्छा हूँ? मैं अच्छा हूँ द्हार में सभष्छे हैं नाँ? सभष्छे हैं मालिक लो लो राजा भाई के घर दे देना ठीक है मालिक ये लो ये सत्रा सा रुपए मुन्नु भाई के देड़ो वो कह रहा था कि उसकी मा की तवियत ठीक है ये लो ये हजार रुपए रमेश को दे देना और बाकी के पांतर सुरेश को दे देना ठीक है मालिक प्रेनु टाई है न बुढ़ापे में बहुत तकलीब जेल लेगी है उसको ये हजार रुपए दे देना ये कालू को दे देना बेचारा बच्चों को पालने में बहुत तक्लीफ ही नहीं मालिक सारे पैसे सब लोगों को बाड़ दिये, फिर आपके पास क्या बचेगा मुझे क्या चाहिए? मेरा बेटा है, जो भी चाहिए लाकर दे देता है बेचारे वो बच्चे ही तकलीफ जहल रहा है नहर में पानी भी नहीं है और बारिश भी नहीं हो रही है वो बेचारे भूके रहकर बच्चों को पाल रहे हैं हमने क्या बुढ़ापे में पैसे मिलने के लिए लड़ाई लड़ी थी देश आजाद होने के लिए लड़ाई लड़ी थी इसल ये हमें त्यागी बोलकर सरकार ये पैसे देती है और इस पैसे से चार लगों की मदद कर सकता हूँ मैं ये लो तुम रख लो ठीक है मालिक, मालिक में चलता हूँ भाईय कैसे हैं? अच्छा हूँ भाईया आओ बेटे, कैसे हो? मैं अच्छा हूँ दादा, आप कैसे हैं? मुझे क्या होगा, मैं तो अच्छा हूँ पिछले अपते जो लाया था, अभी भी है, फिर क्यो लाया? कोई बाद नी दादा, खत भोगे तो कहां जा कर लेंगे, रख लीजे न बेटा, तुमारे पिताजी इंतिजार कर रहा है, जल्दी जा ठीक है दादा, मैं श्याम को आता हूँ ठीक है पकाऊ हूँ दादा पकढ़िगा, जैस्ट मिस्ट तुजे नहीं छड़ूँगा, तु कहीं भी भाग नहीं छड़ूँगा, रुक रुक अभी पल्ची मारता हूँ मैं, देख आ, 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 भी पकला मैं अब समझा मैं कौन हूँ अज मैं अपने भांजे को सूप पिलाओंगा क्या जी बेटा अभी तक आया नहीं है आजाएगा आजाएगा देखो बल्वान आ गया आजा बेटा कैसे हो पापा अच्छा हूं बेटा आओ बेटा ये क्या तु इतना दुबला हो गया है क्या मा हर अपते यह बोलती हो तुम आरम से घर से ही जा सकता है सिर्फ दस है बाइक से जाएगा तो सिर्फ दस में लगेगा ए चुब बठो तुम वहीं पढ़ने दो तभी अच्छे और बुरे की जानकरी होगी गाउं में आकर क्या करेगा मुर्गा तो पकड़ सकता है ना इसके लिए तो तुम हो ना सिर्फ एक जुट बोलकर देश पर और isn't मत जेकों जाने मत दूम कैम है वे शुट अर्वाफ कर अरे ऐस नहीं बॉप अरे पिर्फ़ था पर यह टनसे के अर्गण है बड़न यह गुट कर दून जाने prol Padraich उसको छोड़ना मुझे देख देख लुगजाआ हुग टेख वी अर्टश्टा थे भीजस करतेख देख धर भुट भीजर देख इबास्टी सपिर्फ दुनटर्टेख देख अर्थ कर देर नए तकल श्वाट्टी ज़िए अरगे फिर्सी नन्युद्ट चंट देख लिए कर इसकर मालिश करो जी थिर लगाते ही बाधिया की चमड़ी मश्ड मुलब हो गई है कि अच्छे से मालिश करो हां सीने पर अच्छे से मालिश करो तभी घर्मी आएगी हां जहको अर्फ수र खाति रूँजलने की लिए समय भी जरी निए क्हाते है एक सदम सब्सक्राइबा तो मालिष करो अच्छय मालिष करो कर दो जाया गिइं美味 तो मिलेफ지 निकलने जो जो से कर दो हैं है कि वर संद्सक्राइब तो अल्बानि या कर inexper portions तो में इसनी दर किसकी मालेश करना था? रहे भगवान अश्योग क्या? सीना फूला था चाहे? E plus B whole square is equal to E plus B whole square plus 2 AB plus B square A plus B whole square is equal to ... ... यहाथी नही और है 1 दो, तीन, चार, पाँच, चार, दूसरों सब दिखते हो हाई, दीदी, यहाँ आओ ना, क्या हुआ, उसको दिखो ना, मैं भी जब यहाँ आती हुँ ना, क्या ऐसा ही करता है आज मजा चकाती हुँ, हाई, हाई, यहाँ आओ ना, मैं, हाथ पकड़ो, मनिशा, खाना खाने आओ, आती हुँ मा, चलो, चलो, पकड़ो, पकड़ो, मुझे डर लग रहा है, मैं गिट जाओंगा, तुम दुनों शट्पे क्या कर रही थी, बापा, मैं पढ़ रही थी, दिदी कपड़े सुखाने आई थी, अरे बचाओ, ये कैसी आवास थी, जमाना बदल गया है, आजकल लड़के ही कह रहे हैं, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, कैसे आपको जवान बनाता हूँ, वो देखो, कुछ भी हो, मैं तो तेरे भरोसी आया हूँ, भाई, कोन आया है, पैचानते हो, नहीं पैचानता, बोलो क्या चाहिए, दुकान में जो भी है, निकालो और दिखाओ, ये छोड़कर सवाल मत पूछो, बड़े आत्मे के सामने वश्यारी नहीं दिखाना चाहिए, समझे, ये क्या है, ये क्या है, ये क्यों इसमें पैंटनी से ला सकते, निकालो निकालो, वो क्या है, पैंटनी से ला सकते, वो भी निकालो, वो, ये ये ये, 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 ये नीचे, हाँ, ये उपर निकालो, ये, हाँ, सम निकाल द मालेक, यह तुकान ठीक नहीं है, कोई भी कलर मैच नहीं हो रहा है, आपके साइच का यह गंजी ले लीजिए, हाँ, मैं बाहर वेट करता हूँ हलो, हलो, अझे बो तो ऐसे ही है, मैं क्या करूँ यह कपड़ा मुझे नहीं चाहिए, जिर्फ एक गंजी दे दो सारे कपले कटाने के बाद, आप तुझे गंजी चाहिए, है शक्रताओं कर, मार इसको, इसको गंजी चाहिए, ले गंजी, ले तेरी क्या मजाल कि दूने ऐसा किया, हे इडियट, किदर आकर क्या करता है, तुझे तुमें, ये ले, ये ले, रासकल, दुबारा करोगे, लो, ये लो अरे, कैसी लड़की हो तुम, एक लड़के को मार रही हो, चलो अड़ो तुम यह से, जाओ, तुमको कुछ भी नहीं मालुम है, तुम जाओ, पहले तुम यहां से जाओ, उसने क्या क्या तुमें मालुम है, नहीं मालुम, लेकि तुमने मार कर गलत किया, तुम हमेशा ऐसे इसको हमें ही करते हो को tournament क्यों और जो हुए मैख लड़क लड़कर ने क्या किया तुमको मालम उस लड़के ने क्या किया तेरी आइटेम की कमर को देख रहा था इसलिए मनिसा ने उसको मारा तीन साल से प्यार करते हो ना आज दिखाएगी वह तुझे जाओ मांपी मांगो जाओ क्या सुचने लगे कुस्सा मत कर उसने तो हक से बोला न यह यहां ऐसे ही करेगी अगर वो आकर अकेले में आने को बोलेगा न तो फिर इसकी हरकत देखना चाहिए अरे बोला वे जा वे तब तो उसके आगे पीछे गुम रहा था अभी के तेरा इगो तेजे रुक रहा है जाओ हम मौका मिला तो सब चड़े जा रहे हो ठीक है जातो हुआ है जाने का स्टाइल तो देखो जाते समय तुस्से ही जाएगा वहां जाकर क्या हलोगा में मालूम है ए तेरा वो आ रहा है हम चलते हैं हाँ चलो हम कैंटीं चलते हैं सॉरी डियर मुझे नहीं मालूम तो क्या हुआ सॉरी अगर मैं वहा होता ना तो मैं गेम बजा डालता है उसका हेई तुम अभी क्या कर रहे हो नहीं मैं सोच रहा था कि उसने क्या किया होगा हुआ च्रहा जाना क्या रहे है अंतर संवी कम है अंसर यह गाड़ी रहो को सब्सक्राइब को शायड़ी यह चलो लगा उस्ट्री में लाई शैंस और रसी निकालो चलो सायड़ी निकालो तो निकालो हाँ दो हाँ के तुम्ट हम ये लो पकड़ो तुम भी सब ठीक है ना सर आ सब ठीक है मगर साहब से मिल कर जाओ ए इतरा गाड़ी की आरशी भूक है हाँ चल देखा लासेंस है देना सब ठीक है सब ठीक तो है लेकिन तो क्या करें लेकिन ओवर स्पीड सर ओवर स्पीड 400 रुपया निकालो चल पैसा निकाल कोर्ट में जाएगा तो 400 रुपय लगेंगे 10 रुपय है मेरे पास 10 रुपय है स्रीफ चलो गाड़ी ले चलो प्ली स्टेशन चलो तू ऐसे नहीं मानने वाला चल गाड़ी निकाल चल सर टाइम हो गया है हम लोग चले टाइम हो गया तो चले जाओगे यह पीछे कौन है बगा कर लाया है क्या क्या बे गुरता है पोलिस का मार क्या है बताऊं क्या चूँद कॉलरचोल निर्ण में अजया क्या इसाहा है अजया थे पार्टमेंटनीय नहीं है अजया में होलिए यह अजया देंस्या आहा भाग्तल अजया माग्तल शूआ है कि अईण हुआ टाइब पार आट जसा ब्राइब पीडियो चाहाँ कि अलोग अईण हुआ गट हुआ आईण हुआ तरह पपने के तभीध खराब थे ना अभी कैसे है? तबियत बहुत खराब है तेंजोर के बड़े होस्पिटिल में भरती करना पड़ा है हमें दवाईयां बाहर से लानी पड़ती है मैं बहुत परिशान हूं इसलिए आप से मिलने आपके पास चला है अच्छा ऐसा है कि एक काम करो अभी मेरे पास पैसे नहीं है कि एक कुर्सी लेकर तुम बाजार में गोविन राज के दुकान पर जाओ और कुछ पैसे देगा और पतने के लिए दवाई ले लो नहीं दादा जी इस कुर्सी में आप बढ़ते हैं परवाह ने बेच तो है ना दादा जी मैं कैसे एलो इसको पकड़ो यह लेकर जाओ यह मेरे दादा जी की कुर्सी है सागवान लकली से बनिया है गोविन राज इसके लिए अच्छे पैसे देगा लेकर जाओ दादा जी बहुत बहुत शुक्रिया है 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 हर सफ्ता तुमें ले आते हो वो छोड़ो दादा आप कैसे हैं मैं अच्छा हूं बेटा दादा यहां की कुर्सी कहा है वो अपना राजु में ता की पढ़नी की तवियत खराब हो गई है मेरे पास पैसे नहीं इसलिए कुर्सी दे दिया क्या दादा आप भी बैटने के लिए वो कुर्सी कितनी अच्छी थी वो भी आपने किसी को दे दी परवाह नहीं तुम जाओ वह तुमारी मा और पिता जी इंतिजार करते होंगे दादा आप अकेले ऐसे क्यों रहते हो आप हमारे साथ भी रह सकते हो ना वह कोई बात नहीं वेटा ओघर में ने बạo तेरे पिता जी रती एंचे घर मेरे पिता जी ने ब hagा हम इसलिए में रहता हूँ इसे में मैं खूश LI तेरे मा को पहले तुम्हारी फिक्रा है फिर तेरे पिता जी की और उसके बाद मेरी फिक्रा है मैं अहां बहुत खोश हूँ अब तुम घर जा बेटा ठीक है दादा मैं बाद में आता हूँ क्या डियस पी गाड़ी को ऐसे लगा दिया आप से मिलने घर गया था पता चला आप बंदिर गए इसलिए आया हूँ बोलिये क्या बात है ड्यूटी पर दो कंस्टेबल और एसाई को आपके बेटे ने मारा था इसी विश्य में आपसे मिलने आया हूँ नहीं मेरा बेटा ऐसा नहीं कर सकता बेटा क्या ये लोग सच बोल रहे हैं नहीं पापा प्रोजेक्ट के लिए मैं बाइक से जा रहा था साथ में आयू लड़की को देखकर बोले क्या भगाके ला रहा रहा इसको इसलिए पापा मैंने मारा इसलिए पुलिस पर हाथ उठाएगा गलत बोले इसलिए मारा तुम मारेगा तुम मारेगा आपके आदमी गलत बोला इसलिए मारा आप यहाँ के बड़े लोग हैं इसलिए बाप और बेटे मिलकर हमें धमकी दे रहें तुमसे जो भी हो सकता है वो कर ले न देख लूंगा, गालीन का लूंगा, गालीन का लूंगा, सर, क्या संपत, चूंकि वो बड़े आत्मी मिलने गया था, लेकिन बाप बेटे मिलकर हमें दमकी दे रहे, वो लड़का माचिस की तीली जैसा, लेकिन हमें गूरता है, कहीं वो फस गया ना, तो अंदर कर देना, प येस सर, फिर से एक सीडी पार्सल आया है, क्या है साला सीडी वेजनास का कामी हो गया है, डाल सीडी, क्या डियास मिसर, नमस्कार, मैं रमेश, आपके आदमियोंने क्या किया सरा, देखिये, चल पैसा निकाल, कोर्ट में जायागा, तो चार्स रुपे लगेंगे, दस रुपे है मेरे पास, दस रुपे है सरे, चलो गाड़ी ले चलो पोली स्टेशन, चलो, तू यसे नहीं मानने वाला, चल गाड़ी निकाए, हम लोग चले, ताइम हो गया, तो चले जाओगे, ये ऐसे से खरिदू ही आपकी नौकरी, खत्म हो जाएगी, ये, बंकर, पहले इसको अंदर करके, इसके हाथ पर तो डाल, जितने भी केंस इसके उपर डालके, एंकाउंटर में मैं स्कोट अपका देता हूं, नहीं होगा सर, इसके पास बहुत चार एविडेंस है सर, अभे, ज के लिए जस भी लैना हूँ? अभी तक तेरी यादत गई नहीं ना क्या बे अरे अमूल्दूत ग्रांच आपिसकी जासी लगते हो नाशे में मेरी टांग खीच रहा है पिश्वास नहीं करोगे ना अभी देख देखा क्यों मारा बे दारू पीने के बाद बूत के मारने पे भी दर्द नहीं होता तो मैं मारू तो भी दर्द नहीं हो लिपिस्टिक डाल लिया रे इसलिए बोलता हूँ मुह बंद रखना चाहिए हाँ अब तुने उसको मारा और मुझे भी मारा अगर तुम बहादूर हो और दम है तो इसको मार कर दिखाओ मारना मेरे यार ए मज़े दे ले मेरे यार ए देख पांच मी कक्षा में साथ मी कक्षा की लिड़की के लाइन मारना चाहिए आठ मी के समय कट मारना चाहिए दस मी कक्षा में सिग्रेट भी ना चाहिए बाहार में बढ़ते से मैं, ये देख दारू मारना चाहिए, वह ही जाला मारता है तीक है, तुम्हें सब नहीं करोगी, ये देख तीन साल चे प्यार करते हो, अभी तक किस मारा क्या बोल भे अभी तक किस मारा क्या अभी मुझे क्या करना है, बियर मारना है न tutti क्या भे एक बोटल भीर एक सास में मार डाला लगता है जो हम नहीं होते तो अक्यले जाके मारता होगा यह सब करने से ही क्या मर दोता है कर नहीं मेरे दोस्त और बहुत मत्तर चाहिए और कितनी बहुता कि आपकी नगता है ना एक चोटा बच्चा है इस सब्ने होने वाला वे ए तुम से नी होगा वे तुम से यह नहीं होगा जाए आए अड़ आड़ कि अगे अगे कि अभी तक किस मारा क्या बोल बें अभी तक किस मारा क्या अभी से तुमने कॉन से गटरण का पानी पिया है रह् अधर यह ना आतेरे यनेना Can you feel it? ये क्या हो कया राजिया दिल ली कया सावरिया हो रल जाए कहीं शोर रे दिल पे ना कोई जोर रे हो गई मैं बेका बुरा दिल चाहे मेरा ऐसा उड़ना बन गया मैं जैसे भवरा दिल पे बजे जैसे नगारा हो गया मैं कैसा आवारा ऐसे कैसे तेरा ये नुशा चा गया जानू ना जानू ना ऐसे कैसे तो मेरा जाने कब हो गया रे जानू ना जानू ना जानू ना तेरे पास कैसे मैं खिचा चला आओ रे जानू ना जानू ना पूछ तू मेरे दिल की जानी तू मेरे दिल में बसी तू, मेरे दिल की रानी तू ये काबू, अले हाय बे काबू ये क्या कर गया सात्या, उड़ गई क्यों बेरी मिंदिया ये क्या हो कया राजिया, दिल रे गया साबरिया ये क्या कर कया सात्या उड़ गई क्यों मेरी निदिया ये क्या हो कया राजिया दिल ले कया सावरिया दिल कह तेरा हो गया सजनी मानूना मानूना आज कुछ ज्यादा ही नशल है रजनी मानूना मानूना ये आखे तेरी कैसी हिरनी जैसी मानूना मानूना मैं तड़ कुछ सके जल बिन मचली मानूना मानूना मेरे दिल का चोर तू नाजा मुझसे दूर तू कैसा ये मचाया शोर कैसी है ये हूर तू बेकाबू खुछ इडि मैं बेकाबू ये क्या कर गया सातिया उड़ गय क्यों मेरी निदिया ये क्या हो कया राजिया दिल ले गया साबरिया ये क्या कर कया सातिया उड़ गय क्यों मेरी निदिया ये क्या हो कया राजिया दिल ले गया साबरिया तुम बिकार की बाते मत करना अपना मूँ बंद रखना मैं सब देख लूँगा ठीक है अध्यामक जी ये कप का है आजी बनाए है हाँ ये क्या है बद्बू मार रहा है मैं भल्क में मिक्सेर लेना आया हूँ लेकिन टेस्ट करने के बाद ही लूँगा मिक्षेर दो अध्यापक जी इनसे पूछने की जुरूद नहीं है हम ही ले लेते हैं पूरा मुठ्थी भर ले जिए अच्छे से ले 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 जिए मुठ्थी भर ले जिए खाई ये खाई अध्यापक जी मजा नहीं आ रहा है इस दुकार में टेस्ट नहीं है दोसरी तुकार चलते है हाँ अलो हाँ भाईया चरूर नहीं है भाईया कर भी क्या सकते है तो मैं चलू अरे बाबरे मालिक आ रहे है पूछेंगे तो क्या जवाब देंगे सब लो कहां जा रहे हो हमें माफ कर दिजए मालिक नहर में भी पानी नहीं है और वर्शा भी नहीं हो रही आप हमारी कितने दिन और मदद करेंगे इसलिए हम गाव छोड़कर जा रहे हैं मालिक आपको मालूम पड़ेगा तो आप हमें जाने नहीं देंगे इसलिए बिना बताए हम जा रहे हैं तीरुपो जाके कपरों के फैक्टरी में नौकरी करके अपने बच्चों को पालेंगे नहर में पानी आते ही हम आ जाएंगे इतने दिन रुग गे कुछ दिन और सही बच्चों के लिए कर कहा जाओगे कैसे रहोगे वापिज चाहिए मैं देखता हूँ आजी छोटे मालिक आप कैसे हैं अच्छ हूँ ये पिदा जी ने देने कली बोला है ठीक है ये रख लीजे मैं चलता हूँ धन्यवाद नमस्ते भाईया जब मैं बड़ा हो जाओँगा तो कॉलेज बाइक से जाओँगा क्या जरूर चेननाई से दो मंत्री आये हैं यहाँ पर सारी बाते हो गई हैं उन्होंने एक अच्छा नेर्ना लिया है 18 तारिक को पानी आ जाएगा समझे न अरे प्रेस वाले अकबार में छाप दो जनता खुश हो जाएगी क्या मंत्री जी 18 तारिक को पानी आ जाएगा कैसे आएगा देखो ये दारू आएगा कहां से आना है बोलो पांडू चेरी से आना है तुरंत आ जाएगा करनाटक से लाना है तुरंत आ जाएगा क्यों विदेश से यहां धारू लाना है, बोलो तो वो भी तुरंत आ जाएगा, सिर्फ हमारे गाउं की नहर में जैसे तुम सोचते हो वैसे पानी नहीं आएगा, कैसे कैसे समार पूछते हैं तुम लोग टैंजोर में अठारे तारिक को पानी आ जाएगा, ऐसा मंत्री जी ने बताया है, चलो अब बीस दिन तक तो कोई समस्या नहीं होगी, शान्ती से रह सकते हैं अब तो, जब देखो यह तो आंदोलन और मोर्चा निकालते रहते हैं अब थोड़ा दिन तो, हम यह समस्या से मुक्त रह सकते हैं, हां? भाया, आज सुबा कोरियर से यह एक सीडी आया है, ऐसा है, डालो देखते हैं जी भाया क्या मंत्री जी, नमस्ते, मैं रमेश बोल रहा हूँ, सुबा का अख़वार पढ़तार आप खुछ दिखते हैं कल अख़वार के लिए अच्छा इंटर्वी दिया था, उसके बाद आपने गलत बाते बोल दी आप तो नश्य में थे, वो तो फूल गया होंगे, जरा ये देखिए, क्या मंत्री जी, अट्रा तारी को पानी आ जाएगा? अबे, कैसे आएगा? देखो, ये दारू आएगा, कहां से आना है बोलो, बांडू चेरी से आना है, तुरंत आ जाएगा करनाटक से लाना है, तुरंत आ जाएगा, क्यों? विदेश से यहां दारू लाना है, बोलो तो वो भी तुरंत आ जाएगा सिर्फ हमारे गाओं की नहर में, जैसे तुम सोचते हो, वैसे पानी नहीं आएगा कैसे कैसे सवाल फूछते हो तुम लोग आपको कहीं भी दारू मिल जाएगी, लेकिन आप एचंता फरोसा करती है, पानी की बिना उनकी क्या हालत हो गई, जड़ा देखिये अब ही आपने जो कुछ देखा, अगर देखने वाले देखेंगे, तो आपका क्या होगा क्या होगा अबे, दुरही सिंगम, पहले इस लड़के को ठाका अंदर करवाओ, जब देखो एक सीड़ी पेज देता है, नाला एक पेफकोफ लड़का पता नहीं कहां से आगया है, दादा, दादा जी, अरे दादा जी, इधर आई न, क्या है बेटा, ये देखी क्या है, क हमारी कुर्सी एदा दा, गोविंदराज की दुकान पर गया तब है, कुर्सी खरीदने के लिए, वहाँ देखा हमारी कुर्सी रखी थी, इसलिए मने खरीद ली, क्या बेटा, दादा को इतना प्यार करते हो, अरे मगमद, ये क्या हो गया, ये तो चलेगे, बज्या केला और जोड़ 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 जए, देखे रवाने, हम क्या कर सकते है, जिर्दोर का क्यों वर्क है, भाई जोड़ जोड़ जोड़िया ह। मैं तो बोला था ला समाल लूँगा तिर इस तरह से इन्हों ने जल्द बाजी क्योंकि माले यह और क्या करते थे वह लोग भी आपनी इज़त को छोड़ कर कि इतने दिन और आप से मौनद ले थे इज़त से बढ़कर कुछ नहीं है ऐसा सोचकर यह कुछ कुछ ही कर लिए अगर उसी दिन जाओ चोड़कर चले जाते तो आज जिता रहते हैं यह तो पुरा कांदा चल बसा पागवा जब मैं बड़ा हो जाओंगा तो कॉलेज बाइक से जाओंगा क्या जरू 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 इसम आजयति आक कांद पिल्ड़र क्यं मैं जरू छिल्डियो है करें करें अ। नहीं करें तर्फ। नहीं नहीं कि वक्ते कि वक्ते शुभा मैज दिका पाल यह । जय लगा सो आपर आपास वालीयो झाली विल दमले यह खित पो जया करा वा नही वह को बद तो नही उह खीक वह क Quantum फिम ख़ो भी उते हो कि वह वह आप गями प्रियों बेटा है, हर मेवान को पेड़ बर खाते देखका, फुर सोने वाले इस जगह में, अनाज के मोहताज होकर हर दिन भूख के मारे चंत्रा को भटकते देखका, अब मुझे जिन्दा रहना पसंद नहीं है, मुझे माफ कर दो बेटा, मेरे इस नेड़े से सरकार के लिए चेतावनी रहने दो, चैये ही, मुझे माफ कर दो, चैये ही, मुझे माफ कर दो, चैये ही, क्या बात है बल्वान, बहुत उदास दिख रहे हो? कुछ नहीं सर, क्या बल्वान, बहुत बल्वान, बहुत रहे हो, चैये हैं, मेरे सर में दर्द है सर, मैं चलता हूँ, क्या हुआ? जल्दी आ गए? क्यों एक्जाम नहीं दिया? तुम तो अच्छे से बढ़ाई करते हो, क्या बात हुई? कुछ नहीं सर, मेरे सर में दर्द हो रहा है, सर में दर्द हो रहा है या कोई और बात है? तिरे दादा की मौत की खबर मिली मुझे, देखो मौत को कौन रोग सकता है, ये तो कुदरत का कानून है, मेरे दादा तो जहर खाकर मरे थे उनकी तो उमार हो गए थी सर मेरे घर के सामने पूरे परिवार ने जहर खाकर खुदकुशी कर ली ये कैसा खुदरत का कानून है सर हाँ 10 साल का लड़का आपके जैसे मैं भी कोले جाऊंगा ऐसा बोला था उसने ये शब्द अभी भी मेरे कान में गूंज रहे हैं एक बजबूर मा जब अपने बच्चों को खाना नहीं दे पाई तो उसने जहर दे दिया अपने बच्चों को और उन बच्चों को पता भी नहीं था कि ये जहर है और वो लोग पी गए ये कैसा कुदरत का कानून है सर तुम्हारे गुस्से और दर्द को मैं समझ सकता हूँ लेकिन इन सब का कारण कुदरत है भगवान है या इंसान है मुझे समझ में नहीं आता भगवान इसको रोग सकते थे ना वक्त पर बारिश होनी चाहिए थी मनुष्य के पास जो कुछ भी था वो बाट सकता था देखा जाये तो ये इंसानियत मर चुकी है अगर पानी होता तो शायद ये सम नहीं होता ये दो राज्यों की समस्या सदियों से चली आ रही है एक एतिहासिक राजा ने मैसूर जाकर इस समस्या का हल निकाला था ब्रिटिश के जमाने में जब ये समस्या हुई थी और पानी की मांग किये थे तो अंग्रेजों ने लंडन फोन किया था और लंडन से करनाटका फोन किया था तब जाके करनाटका ने पानी छोड़ा था राजा जी जब गवर्नर्ट जर्णल थे तो पानी के बिना तमिल्लांडू की जंता की पीड़ा देखकर करनाटका को संदेशा भेजा था कि अगर पानी नहीं छोड़ोगे तो भारती सेना वहां भेजी जाएगी तब उन्होंने तुरंद पानी छोड़ा ऐसे ही ये समस्या बड़ती ही चली जा रही है क्योंकि वो लोग उचे स्थल पर हैं तमिल्लांडू ढलान में हैं अगर वर्षा होती है तो कोई समस्या नहीं है नहीं तो वो पानी दो सौल के लिए रोग देते हैं और समस्या शुरू हो जाती है भूक और प्यास के लिए कितनी ही लडाईयां हुई, कितने आंदोलन हुए, मद्य सरकार के बोलने पर भी वो लोग नहीं मानते हैं बलवान, अगर मद्य सरकार की पार्टी करनाटक में है तो समझो, तमिलनाडू को पानी नहीं मिलेगा अगर दबाओ में आकर वो लोग पानी छोड़ते भी हैं, तो अगली बार वो सरकार नहीं बना सकते हैं अगर विपक्ष की पार्टी सरकार में है समझो, तो दबाओ डालकर पानी छोड़ देंगे वैसे ही अगर तमिल्नाडू में मद्द सरकार को सपोर्ट करने वाली पार्टी है समझो तो पानी आना मुश्किल है लेकिन अगर विपक्ष पार्टी है समझो तो भूख हर्ताल और आंदोलन करके पानी ला भी देंगे किसी को भी जंता की फिक्र नहीं है हमारी जंता भी पानी नहीं है या वर्षा नहीं हुई तो आंदोलन करेंगे समझो अगर बारिश हो जाती है तो सब कुछ भूलकर भावड़ा लेकर खेती करते है अगर इस समस्या के लिए इस थाई समाधान चाहिए तो वो मद्य सरकार में बैठे हुए लोग ही कर सकते है क्या सोच रहे हो तुम तुम ये सब अपने मन में रखकर परिशान मत हो और जाकर के एक्जाम दो क्योंकि ये तुम्हारी जिन्दगी का प्रश्न है ऐसे ही सब लोग अपनी जिन्दगी अपनी सोचते है इसलिए वहाँ कितने लोग अपनी जिन्दगी नहीं जी पा रहे है कुछ दिर पहले आपने बोला था ना इंसानियत वही मर गई है सर अगर इसका इस्थाई समाधान चाहिए तो हमारी मद्य सरकार और बड़े आदमी मिलकर ही कर सकते है लेकिन अभी यहां मरने वालों को ही बचाना है तुम्हें कॉलेज स्टूडन्ट हो तुम क्या कर सकते हो मुझसे जो हो सकेगा मैं करूँगा हेई क्या वे एक्जाम के लिए भी नहीं आये और यहां लेटे हो चलोड़ो चलोड़ो ओटना वे अच्छा कॉलेज प्रिंस्पल से पानिक समस्या के बारें बात की थी ना यह देख एक्जाम के बात तारी बाते करते हैं चल अभी कॉलेज चल अब मैं कॉलेज नहीं जाऊँगा अबे क्या बोल रहा है ए अबे ये फिल्म वाले ऐसा ही कुछ बोलकर फस जाते हैं तुम भी ऐसा कुछ बोलकर मत फस हो कुछ भी होने दो हमारे जैसे पंप सेट वालों को कोई परिशानी नहीं है लेकिन वहाँ तुझे मालू मैं क्या हो रहा है बिचारे किसान और मजदूर लोग नहर में पानी ना आने के वज़ा से रोज रोज मर रहे हैं अबे तु स्रिसली बोल रहा है ठीक है तुम जो भी करोगे सही करोगे तुम कर सकते हो क्योंकि तुम्हारा बैग्ग्राउंड बैसा है लेकिन हम लोग ऐसा नहीं कर सकते मैं तु सीडंग से कॉलेज भी नहीं आ सकता हूँ मेरे पिताजी की भी तबियत ठीक नहीं है परिवार को मुझे ही समालना है मैं हमेशा तुमारा साथ नहीं दे सकता हूँ लेकिन जब भी मुझे वक्त मिलेगा मैं जरूर हूँगा तुम जीतोगे मेरे दोस्त जरूर जीतोगे बढ़े जरूर चाहिए उरूरूर बढ़े को मुझे भी मुझे चुमार का भी मुझे भी मुझे सरूर का भी मुझे गना का फिरूर हुगई। जै जै बोलो गणपति की जै जै बोलो मात्र भूमी अपनी जै जै बोलो मात्र भूमी अपनी जै जै बोलो हम इस देश के यूवा निकले हैं करने सेवा साथ है सब की दूवा हम है इस देश के यूवा यूवा शक्ती ठान ले तो कोई भी काम कर जाए देश भक्ती मन में हो जब कोई भी रस्त आसाल लगणपति की जै जै बोलो मात्र भूमी अपनी जै जै बोलो डर ना जो मेनत से जुका दे वो आस्मा को बंजर भूमी को उप जाओ कर ढाले रखे जो खुद पे ये यकी जमी पे ला दे इश्वर को आले इनके आशिर वास्य सब कुछ तू इनसा वो जो कर्म को ही अपना जब कुछ माने पंजर मिट्टी में मेहनत का अपनी फसल उगा दे हम इस देश के यूवा निकले हैं गरने सेवा साथ है सब की दूवा हम है इस देश के यूवा जय जय बोलो गणपति की जय जय बोलो मात्र भूमी अपनी जय जय बोलो मंत्री विलायुदम को कुर्सी छोड़नी पड़ेगी यह उपर से दबाओ आ रहा है भाईया मंत्री जी का फोन है नमस्ते भाईया इस अब बोलने के कोई ज़रूरत नहीं है अभी तक सिर्फ किसान अंदुलन कर रहते हैं अभी कॉलिज के चातर भी इसमें शामिल हो गए हैं हमें घर भैज देंगे देखना चोटे बच्चे हैं मंत्री जी मैं इंसे निपट लूँगा आप बिल्कुल चिन्ता मत करिये वो बात नहीं है तैंजोर में हो रहा था अभी पूरे तमिल लाडू में हो रहा है संभाल कर करना नहीं तो जन्ता हमें छोड़ देगी सारे फसल सूख गई है रामनात पुरम में जब आकाल पढ़ती थी तो वो लोग पेड़ भरने के लिए हमारे पास आते थे अभी हम कहां जाए हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है ठीक है उदास मत हूं तुम लोग जिसने पेड़ लगाया है वो पानी जरूर डालेगा मैं कुछ करता हूं अच्छा नमस्ते माली चलते हैं ठीक है नमस्ते नमस्ते आईए बैठिये मंत्री जी कैसे हैं आप वोट मांगते समय मिले थे और अभी रास्ते याद आ रहा है अच्छा कैसे आना हुआ यहां थमसे मिलने के लिए ही आया हूं मुझसे गाउं की लोग गाउं छुड़कर जा रहे हैं इससे आपको क्या परेशानी है मुझे कोई परेशानी नहीं है तेरे बेटे को है अंदोलन और मोर्चा करवा रहा है वो इसके लिए अच्छा नहीं है तीन बार खेती होने वले गाउं में आज एक बार भी खेती नहीं हुई है यह सब देखकर आप चुब बैठे हैं मगर मुझे खुशी है कि मेरे बेटे को इसकी चिंता है तुम जैसा समझते हो वैसे यह खुशी की बात नहीं है इसके पीछे हमारी भारत की सरकार भी है चुकि तुम हमारी जाती के हो इसलिए मैं आया 110 करोडा बादी से कुछ लोगों की मौत हो जाने से न सरकार को कोई फरक नहीं पड़ता कहीं तेरा बेटा उन में न हो इसलिए बोल रहाँ मेरे ही घर आकर बोलता है मेरे बेटे की जान को खत्रा है और कुछ दिर रुका यहां तो तुझे खत्रा है चल ज़े यहां से ही क्यों ज़िए थाही हूँ यहँ कौन है जी? कौन है यह विल brings ए 38 हृ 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 वुड नहाँ बगया, तो उना झें, प्टब लेगे! नहाँ है ये उना है अ वह, है ब करदो है खट अ है, भाँ भाँ अ, आ है क्यों पहाँ है क्यों वहाँ प्रहाँ बसक अआइएँ एक 라騎 सेंग वो उपाएँ वो उपाär वो प्रि nadॉ अवरा ही बिछा बिलता न ऐसे अ अ कर दिलें… पन्सना 2 पे कर अघाइ कर दो आचके ज बा कर दो कर दिलें झाई gue दिलें अ होować halla कि ड keen हो घप उभो कि अम्सना 2 yang बाज़ आज अगर अपना बेटा नहीं आता तो क्या होता पापा अपना ऐसा कौन सा दुश्मन है जो आपको जान से मारे और कौन हो सकता है मंतरी ही है ना मुझे मार कर तुमें डराना चाहता है मेरे बापा को मारने के लिए गुंडे बेचता है उनको मारने के लिए तुझे आदमी की जुरत पड़ेगी मैं चाहूं तुझे अभी कि अभी खलाज कर सकता हूँ बढ़ा हुआँ क्या नेता जी एक छोटा बच्चा आपके गले में तलवार रखता है वहीं काटके रख देना था बोली नेता जी उसके घुटने तोड़ देता हूँ जिन्दगी पर चलनी सकेगा अरे उसको कुछ मत करो अगर उसके उपर हाट डालाना तो समझे हो बड़ा आद्मी हो जाएगा यह अंदोलन क्यों हो रहा है ऐसा पूछ पूछ कर उपर वालों ने मेरा दिमाग खराब कर दिया है दियस पी तुम क्या करोगे मुझे नहीं मालूम है राना ताना तुम दोनों डियस पी जो बोलता है वैसा ही करो दुरे सिंगम उनको जो पैसे चाहिए दे दो ठीक है बाई मुझे यही चाहिए यह अंदोलन नहीं होना चाहिए बस इतना ही सब्सक्राइब आई हुए अँ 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 यहोडरी तो लग जो घ्रैवाज पनार फूर एंसनुग मठीजोस मेंसटर पार जो से ईीट हराय ऊपता है कर जो लोगार नहींदु धर आ profitable पार जो फोनार शेवाल, जो तरेके रमया झालने लोगाल यहाल लोगार जो फवस्त क्वेड़ hm लोगा कि यह ख़िए! कि ख़रे डृँट है मुझकर मारो ऑन्धर स्वाइब कर रहे हैं आंदोलन कर रहे हैं आंदोलन कुछ भी बोलो अपना राणा ताना और डियस्पी मिलकर रात भर सबका अच्छे से बैंड बजा दिये हाँ बहिया ये सब डियस्पी के निगरानी में हुआ है हर महीना पांच गुंटा जमीन खरीता है ना फिर क्यों नहीं करेगा दुरैं सिगम एक दिन शांती से बैठ जाओ सोचा था लेकिन देखो यहां भी आ गए वो कुछ नहीं नेता जी सबको पुलिस पकड़के ले गई न उनको छुडाने के लिए भीक मांगने आये हैं क्या हुआ सुवे सुवे एक साथ मिलकर मुझे ढूंडने आयो क्या आंदोलन नहीं करोगे क्या मंत्री जी सब कुछ करवाने के बाद बेखवर जैसी बाते कर रहे हैं मैंने क्या किया तुमने कुछ नहीं किया अबे इस ज़स पर बात नहीं कर सकता ऐसा ही बात करूँगा पुलिस और गुंडों को भेज कर निर्दोश लोगों को लौकब में डाल कर यहां पाउं पे पाउं डाल कर कॉफी पी रहे ये आंदोलन होगा ये राजनेताओं का जनता को बेखूब बनाने का जूटा आंदोलन नहीं है ये जनता को हग दिलाने का अंदोलन है जमीन जैदात के लिए नहीं पेट के लिए अगर ये अंदोलन होगा तो तेरे नेता की कुरसी जाएगी उसके बाद तेरी कुरसी इसलिए वोट देने वाली जनता को तुम गुंडों से पढ़वाओगे तुमने क्या सोचे ये सब देखकर में चुप बैठा रहूँगा क्या कर लेगा अबे? कुरसी चली जाएगी, पद्वी चली जाएगी ऐसा धमकी दे रहा है मुझे क्या? ए तुझे क्या नहर में पानी चाहिए? नहीं आएगा नहीं आएगा तुम क्या कर लोगे? तुम क्या उसे तेरे बाप का पंसेट समझाये क्या? स्विस डालता ही पानी आने के लिए? अबे, ये नहर का पानी है पहले मुझे नेता जी से बात करनी बड़ेगी फिर नेता जी दिल्ली बात करेंगे दिल्ली करनाटक की सरकार से बात करेंगी देखो, और अब जो बोलता हूँ सुनो तब भी पानी आएगा इसका गैरेंटी नहीं है अबे, तुम क्या कर लेगा? हाँ, हाँ, बोली निता जी सला क्या कर रहा है? अपने घर का टीवी आन कर तुरे जीगम, टीवी आन करो आन करता हूँ भाई अबे, ये क्या हमें टीवी में दिखा रहे हैं? सिर्व यही नहीं, इससे पहले बड़ी बड़ी बाते कर रहा था न वो पूरा तमिल नाडू देख रहा था एक ही वार में सबको दफना दिया नेता जी, नेता जी ये कौन साला हमारा फोटो निकाल रहा है यहां पर ये क्या हो रहा है वो देख, वो देख, वो पकड़ो सा लेगो इन दोनों को यही काट के फैक्ट डालो इरह आदेब। और...... एए, परखे लो पलते हो जो... च... एभी कैम्रा जीलिए उनका जीलिए कैम्रा थेए जीलिए कैम्रा को जो जो जोओ! मो जो जो जूए! जून्ई पार! इसको छोड़ो मत भाई इसको काट की फैक दो और इसको काट कि टूर को जाई ऑल एसको के काट थाई पूर इसको का यिर पैक दूर साद काट कुछ ही काट की एसको के अदूर से थाइ ऑल एंड पंड खना धाई चुकर प्पका प्पका बोगर परे दुद एी यग पका परेगा है यह प्पका पनुछ इंगे अ कि पुछ पनुछ पर्द कि अओ रगें अगरें आजे जड़ु कि बड़ु कि ओवरु भी कि अियुदें लेंगे अज़ाऊएंगवा थे अदद लेंगे ले आदे अजमान कीज अगर्म का दूपार पाहिए अगर्म कीजा जो में पूर्म के भूरिफे कि अगर्म है करें के विए अगर्मा को एल पाने के लिए कौना है और अगर्में है वो एबी टीवी वाले कर रहे थे वह क्या हुआ वे अरे भाई बुलक बहुत तेज़ चला रहे हैं गाड़ी बहुत तेज़ भाग रहे हैं तुम किसी भी काम के नहीं हो बस सिरफ सलाख खाने के लाएगो राना दाना अपना देवी के मंदर के रोड पर दो लड़के बहुत तेज़ गाड़ी में जा रहे हैं उनको वहीं पर खतम कर डालो कुछ भी हो जाए मैं समभल लूँगा खतम कर दो उनको तपकादा साज़ो प्तियकादा साज़ो पर आखना भी हो रर्म्रादा साज़र लड़के जाएवी अज़ को अच्रयक लाएवी वहीं जाएवीं झाल वहीं खतम करेंगे पर खतम कर दो लू़के लाएवावी पर तुप झाल मैं सहाएवब उहाँ पर देली औरी बाने को अपती है वो देतलो बस्टारी करता थे जुए झाल थशाओ़ी मुटने प्रिफर को यह को भी दो हमें। कर दोब खिलो देघों कर दो मिलोग प्रीड़ी ज़े हो तुएज़ी प्रेस थाया जदें। खुआब झाल थाल है! चेंचे लोग! कर दूर्याएरी दिक भूमे पूमसा भूम है स्क्रत्षन ऊर्भरी खड़ता सरेल कोई तर्णान wärसे में ठाल में दियर पूमgensे cascade ए भगवान इसको क्या हुआ जी क्या हुआ इसे इसको कुछ नहीं हुआ तुम डर्ती क्यों हो डॉक्टर घबराने के कोई बाते हैं यह बी आल राइट शाम तक घर ले जा सकते हैं क्या हुआ कुछ नहीं बेटी डॉक्टर इंजेक्शन दे कर गाए है शाम को उसे घर ले जा सकते हैं आइसा डॉक्टर साब ने बोला है तुम कैसी हो अच्छी हूँ यह ले पीले बेटा यह ले पीले बेटा यह ले अंड़े यह ले ले अज़े अच्छी के अच्छी डॉआ बेटा, चिंदा मत कर, तुम बहुत जल्दे ठीक हो और अगर आप अच्छे रहेंगे, तो हम अच्छे रह सकते हैं, हम सब दर गएते हैं, तुम जितनी जल्दी ठीक हो जाओगे, उतना ही जल्दी हम लोगों का काम आसान होगा, तुम अपना ध्यान रखना भी ठीक हम चलते आओ अमला, कैसी हो तुम? मैं अच्छी हूँ, तुम कैसे हो? एक्सिटन के बारे में मालुम पड़ा, इसलिए चुट्टी लेकर आई हूँ, मेरे साथ को एमबे तुर चलो न, वहां कुछ काम धून लो तुम क्या करते हो, क्या होनी वाला है, ऐसा सोच के मैं चीती हूँ, अगर अपने लिए नहीं, तो मेरे लिए तुआ जाँ नहीं आऊंगा, मैं पैदा होते वाक्त, पढ़ते वक्त और बड़ा होते वक्त, सबके जैसा ही था, लेकिन अब मैं वैसा नहीं हूँ, मेरे रास्ते पर तुम नहीं चल सकती, और तुम्हारे रास्ते पर मैं नहीं चल सकता, मुझे माफ कर दौमला तुमने तो देखा लिया मैं डिसेजर नहीं ले सकती हूँ मैं चलती हूँ अपना खहर रुखना क्या राना ताना मेरे आदमी तो कुछ कर नहीं सके इसलिए मैंने ये काम तुम दोनों को सौपा था लेकिन तुम दोनों भी नाकाम्याब रहे ये सब क्या है नहीं भाईया जेस्ट मिस हो गया यहीं अपने एरिया में किसी होस्पिटल में होंगे वहीं उन्हें टपका डालेंगे जाओ और टपकाने के बाद मुझे मिलना ठीक है भाईया जाओ चलते है बाईया चलो हॉई चलो मैं एक चलो मात 거지 ह मैं ढरिया वी। हऊ ए! चल्वे! मैं चोटा था तभी मेरे माभाब मर गए मेरे मामा नहीं मुझे पढ़ा लिखा कर बढ़ा किया लेकिन अब वो भी नहीं रहे गुजर गए वो तुम जहां पढ़ते हो उसी कॉलेज में मैंने भी पढ़ाई की तुमसे चार-पांस साल सेनियर हूँ मेरा कोई नहीं है ये गाओं ये लोग और ये मिट्टी फिर वो लड़की कॉलेज में मुझे प्यार हो गया और अब वो भी नहीं है वो ये कभी-कभी मुझे देखने आती है लेकिन तुम्हारा ऐसा नहीं है अच्छे माबाप जमीन जायदाद अच्छा बैक्राउंड तुम्हारे जैसे लोग ही ऐसे विश्यों के लिए लड़ सकते हैं लेकिन मुझे छुपकर ही लड़ना पड़ता है ये बाहर से कैसी आवाज आ रहे है बाहर जाकर देखो न खेट के बड़े चुहे पकट ले चुहा इसे भी होश्या रहे है उसकी जरूरत का अनाच वो जमा करके अपने बिल में चुपा लेता है हमारे आदमी उससे भी होश्या रहे है वो भी नहीं छोड़ेंगे इडते हमारे जिरूरत का अज्माहीं एकताविल ने अजय्या था भीषां चूहा और चुपाया हुआ अनाज ही, आज उनका खाना है फटी हुई जमीन, सुखा हुआ पेड, काटे का पेड और सुखे हुए जंगल, यह यहां का नजारा है देखो, पीने का पानी ला रहे है, नहर में पानी होता तो पानी की तकलीफ ही नहीं होती अगर नहर में पानी नहीं है तो यह ऐसा गंदा पानी ले जाते हैं, पीने का पानी के लिए बारा मिलतगीने चलना पड़ता है सुनिये जी नल में पानी नहीं आ रहा है मम्मी वाच पेशन में पानी नहीं आ रहा है क्या कर रहे हो वहां नल में पानी नहीं आ रहा है और आप यहां क्या कर रहे है यह कहां से आ गई बात्रूम में भी पानी नहीं आ रहा है जा अबे तू यहां खड़ा खड़ा क्या कर रहा है पानी नही आ रहा है क्या है बे? क्या सर? बोल बे, फोन उठाते हैं गुस्से में बोल रहे हैं, क्या बात है सर? पानी नी आ रहा है मैंने बंद किया है सिर्फ तेरे ही घर में नहीं तेरे पिट्टू के घर में भी एई, पूरा टैंजोर की लाइन कड़ दिये हैं उसको ठीक करने के लिए पूरे बारा गंटे लगेंगे एक दिन बिना पानी के रहोगे न तब तुम्हें पानी के बिना रहने की तकलीब समझ में आएगी नालाएक साला कमीना मेरा पूरा दिमाग खा दे ग्या, कैसे हो? अच्छा हो ने दाजी क्या, अच्छा है गर में पानी नहीं आ रहा है पूरे गाउं में पानी नहीं आ रहा है ऐसे खासदार मडी सेल्वम ने मुझे बताया वो लड़के तेरे आख में उंगली डाल के तुझे नचा रहे न ये देख वले अद्यम बड़ी बड़ी बाते करता है न कि मैं दोती पहन कर जाऊं एक आती मेरे आगे खड़ा नहीं होगा अभी क्या है न दो लड़के खड़े हो गए तुम अभी क्या करने वाले हो अगर ऐसे ही छोड़ोगे न तो दोबारा सरकार नहीं बना सकते गाओं में बैटकर खेती करने पड़ेगी नेता जी मुझे आप सिर्फ दो दिन का टाइम दीजे मैं सब ठीक कर देता हूं यहाँ पर तुम ठीक करो नहीं तो मुझे ठीक करना पड़ेगा अबे दुराई संगम वो राना ताना को बुलाओ आओ आमला इसको देखते ही मेरी जिंदगी समझ में आ जाएगी वो ही लिख रहे हो ना तुम नहीं आओगे मुझे मालूम था इसलिए मैं ही आँगे Saturday Sunday चुट्टी है कैलेंडर को देखते समय October 13 तारिक याद आ गए इसलिए एक दिन पहले ही चुट्टी लेकर आ गए कल आने वाला जनम दिन के लिए आज ही विश्का देते हूँ Happy birthday ये क्या सच्चाई की परिक्षा तुम सच्चाई की परिक्षा दे रहे हो वैसे ही मेरी जिंदगी भी सच्चाई की परिक्षा है इसलिए तौफा गांधी जी ने इस किताब में अपने अनभवों के बारे में बताया है क्या तुम ये किताब मुझे देकर मेरे अनभवों के बारे में बताना चाहती हूँ रुको कॉफी बनाता हूँ क्या देख रही हो ये सौ दिन का कामगार योजना सरकार के तरफ से साल में सौ दिन का काम देते हैं एक दिन का 80 रुपे मज़्दूरी देते हैं ये बेचारे पानी आने के भरोसे में काम कर रहे हैं लेकिन पानी आता ही नहीं ये सब कंस्ट्रक्शन का काम अभी किया है इसके चारों तरफ एक किलोमेटर तक पानी होता था ये जो सीडिया है ना डिक्ती नहीं थी बचपन में मैंने मामा से सुना था लेकिन मैंने यहां कभी पानी देखा ही नहीं यही रमिश रहता है हाँ यही रहता है कैसे आप अच्छे है आईए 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 हलो बैठिये आप कैसे हैं हाँ ठीक हूँ आप कैसी हैं मैं मैं अच्छी हूँ हम लोगों को मालम पड़ा कि आज आपका जनम दीन है और अमला भी आई हुई है इसलिए मैं भी आ गई अमला कॉफी बनाओ न वो सब रहन दो पहले यह लिजिए हैपी बर्ड़ दे थैंक्स मेरा क्या जनम दिन सब एक दिन पैदा होते हैं शांती से रहते हैं कुछ लोग जीने के लिए ही जीते हैं और दूसरे लोग मरने के लिए जीते हैं और मैं उन दूसरों में से मैं हूँ वैसे नहीं है हम जन्दगी कैसे बीजी सकते हैं पर मरने की बात बीजीना है वही जन्दगी है वह से बाते क्यों कर रही हो तुम शर्ट पैनो देखते हैं शर्ट तुम बर बहुत अच्छे लग रही है हीरो लग रहे हो हीरो तुम भी तो हीरो न लगती हो हुआ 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 है घ्र प्रट यजब हुआ हुआ है गर मियोथ यद शर्ट 21 अब है ग्राँ हुआ है ए हुआ है और भुआ है ढएवा ऩुझ झाल दो सबस्ट刚ई दो समझ एड़ा रेमीष रेमीष ॰ watery слова वेमीष रेमीष रेमीष, रेमीष अजा किको लदा वाबेश कि अविश कि अविश सकत्रा कि रामेश कि रामेश वाँ कि रामेश масс वाबेश locks HE वीश ऑफ बनाएख यहामेश? यहामेश एको लूओा यहामेश कुछ लोग जीने के लिए ही जीते हैं और दूसरे लोग मरने के लिए जीते हैं और मैं उन दूसरों में से मैं हूँ मंतरी ने अपने आदमी वेज के उसे मार डाला अच्छे आदमी को किसे जिन्दा रहने देंगे सुनिये जी हमारे बेटों के कुछ हो जाएगा जाकर ढूंडिए न हमारे आदमे को भेज कर ढूंडिए क्यों ढूड़े मेरे बेटा भाग करके नहीं छुपेगा सामना करेगा वो लडाई करके जीतेगा इस लडाई में वो जीतेगा जिन्ता मत करो एसा नहीं जी उस मंतर के बारे में सोचने सी डन लगता है गुंडे भेजकर आपको भी वो मानना चाहता था दुरई सिंगों फोन लगा के पूछो क्या है आओ आओ क्या घर तक चले आए तुमें चुना में बोड देकि चिताने वाली जनता के लिए पीने का पानी नहीं है सवाल पूछने बाले को पदवीख होने के डर से तुमने उसे मार डाला तुम जानते नहीं हो तुम किस से बात कर रहे हो जानता हूँ मैं हो सकता है रमेश की मौत की बारे मैं कोई ना पूछे अगर मेरे बेटे को कुछ हुआ तो पहले मैं जान दे दूँगा यह देख मेरे पीछे जो खड़े हैं यह सब लोग मरेंगे बगर उससे पहले तुम्हारा क्या हलोगा जरा सोच कर देखना दोनों करेक्ट है यह लो पिए ओओ क्यों अध्यापक यह आगे बखे इसलिए परवा नहीं पिए नहीं चाहिए अध्यापक जी मेरा बच्चा बिना दारू के दुकान गए, कोई भी छादर पास गवा हो, ऐसा इतिहास गवा है, पियो, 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 जटके से पीने से ही खिक लगता है, सुनो, अध्यापक के जैसे पियो, पियो, बहुत पानी मिला दिया यार, अध्यापक यार, और को आपको अध्यापक यार, शिरिंगी, जटके से अध्याइक हमा ज़ता या कि जफिरलो, जटके सवगल मिल अध्याद भी सांधे जर्वांग के मेनोकी क्ज़ा यार, मेरे पास कितने चात्र पढ़े हैं, लेकिन तुम ही एक सच्चे चात्र हो पुट पुट धोड़ा, धोड़ा, गिरोगी अपिसे नसा चेड़ गया, बस, बस, बस अध्यापक जी, हातों में तंगन और गले में हार पहनने की बज़े, गले में सिंपल चेन पहन कर पैठे हैं, कैसे अध्यापक जी, आपका पडपन दिखाना था ना, कोई भी आदमी आपके पाजी में बैठ गया उसको बगाना था ना, आप सदीयों से पी रहे हैं, वो आप के बाजी में बैठके साधा सिंपल सी पीर पी रहाया से नीचा दिखाना चाहिए, ये वाइन शॉप में नहीं लेखा हुआ कानून है, मेरे प्रिये चात, तुझे नसाजी अड़ गया है, जल्दी प्यो चलते हैं, क्या अध्यापक जी, क्या हुआ, ड़ गया गया, नहीं तुझे आप चुब बैठी अध्यापक जी, सफिज सट पहने से कोई बड़ा भाई हो गया किया, जाबे जा, अगर अध्यापक जी गूर के देखेंगे, तो जल्दी प्यो चलते हैं, देखा अध्यापक जी, कैसा डर के चला गया, तुम घत्म कर गया, मैं चलता हूँ, ड हालो, हाँ, बोलो भाईया, अभी तो चालू किया है, अध्यापक जी, हम चले, एसा बोल रहा है, जैसे कुछ हुआ ही नहीं, साला, गाड़ी निकालो, टाइम हो गया, क्या हो गया, तुरंट आने को बोल रहा है, चै, तुर थाँ, चुर झालो झालो, जड़ी निया, लैजैँ kayak क्या ह exhaust आने को ठका लोले धकी चाहां, टो ले है, यही है, झालो, यप हुआ हो फोलग़my है, हिश् freight है, उचली है, यही है आनी है? लञांनी बाला ओष साफ प्रूमा देनाओ झाल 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 एक आदमी फोन करके मेरा दिमाग खराब कर रहा है भया वो ही है देशला बोल भे गबराओ मसर आपकी पतनी और आपकी बेटी सुरक्षे थे क्यों है साले किसके साथ खेल रहे हो तुझे मालूम है ऐसा कर दूँगा तुझे कोई ढून नहीं पाएगा समझा इसलिए तो तुम मुझे ढून रहे हो क्यों मैं मजाग कर रहा है क्या है अगर तुम मेरे हाथ में आगे ना तुको काट डालूगो मतर को वो तुमने काट कर फेक दिया न रमेश ने क्या गलती की थी जिंदा अगमी को काट कर तुम आराम से रह सकते हो देख तुझे एक हफते का टाइम देता हूं मैं तब तक नहर में पानी आ जाना चाहिए नहीं तो जैसा तुने रमेश को काट कर फेका था वैसे ही मैं तरी पतनी और तरी बेटी को काट कर फेक दूँगा ममी नहर में पानी नहीं आया तो काट के फेक दे का बोलता है नहीं मेरी बच्ची ऐसा कुछ नहीं होगा ऐसा कुछ नहीं होगा बल्वान मंत्री की पत्नी और बेटी का परण करके मंत्री को यह चुनाते लिए क्या भाई आज छट पर बैठ कर पी रहे हो बैठा दिया रहे बैठा दिया बोलिये निता जी वहां क्या चल रहा है दो दिन का टाइम मांगा था ना क्या हुआ तुम अपनी बीवी और बच्चे किस रक्षा नहीं कर पाएं क्या कर सकते हो तुम बेटर होगा तुमको पार्टी और पद्वी से हटा देते हैं क्या नेता जी आप क्या बात कर रहे हैं कौन किसको हटाएगा मेरे साथ 90 अमेले हैं नेता जी मैं चाहू न तो आपकी पद्वी चली जाएगी ऐसी हालत में आप मुझे हटाएंगे चलो मैं आपसे पूछता हूँ ये जनता ऐसी कौन सी मांग कर रही है पानी ही तो मांग रही है न उपर बात करके कुछ करने के लिए तुमारे पास दम नहीं है तेरी पद्वी को बचाने के लिए तु मेरी बेंड बजा रहा है गुस्सा मत ओ विलाइधम मैं बात ने बात करता हूँ एए डाल बे तेरे बेटे ने जो किया है वो मामली काम नहीं किया है अगर मिनिस्टर की पत्नी और बेटी को कुछ हो गया तो तेरे बेटा वापस नहीं आएगा अगर मिनिस्टर आएगा यूगर बेटाँ यूगर यूडराइधमान सुझ रखे बाल्वान, मुझे नहीं देखे उसिजाद तो, और रावलोस ऐ। तो बता और ढगा आड़ा जी जाए है। सुझतने नहीं मुझे घृत्व पाल्वार पंदिन तो, जी अब पूर。 अजी आण भाल्वान, जी तो एक नहीं दोंगे के रहा हूं तो कि मुझे से बुटार से पाइब कर रहा है साफ ने रहा है जगा कि दोल प्रेख असां प्रहु दोल्गर्वार के तो तक दोल्गर्वाण वने कुछ निए ड़ता यह रहा है के घ्रख फट्रु जगा जब रहा है यह जगा फिर आ, जबनाया है तुम अधने मान उटर्ख भा अगर बल्वान नहीं मिला तो तुम लोग के खायर नहीं है चला सर क्या हुआ सर पूरा शहर चान मरा कहीं नहीं मिला कैसे ही पता लगा लेंगे सर तुम और तेरा डिपार्टमेंट क्या कर रहा है ये सरम नहीं आती है क्या भया निता जी का फोन है हलो हाँ बोलिये निता जी वलायदम मैं बोल रहा हूँ मैं उपर बात करके पानी जरूर ले आता हूँ तुम अपनी पत्नी और बेटी को ढूंड़ो और दिल पे मत लेना भाई ठीक है पे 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 पेना जाए पेपेट पेपट पेपेट कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो कि आ रखेस्टरा कर दो क्या रहे? ऐसे मूफला कर बेटे हो तुमको देखने का बहुत मान कर रहा है क्यों तुम फोन करते हो? एक फोन तो करो ना? हुआ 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 है हुआ है तुम यहां कैसे अरे पाप रे इतनी राक में आया हूँ इतनी राक में आया हूँ मम्मी डैड़ी भी सो रहे है अगर उड़ गे तो मुसीवत हो जाएगी क्या देख रहे हूँ मुझे डार लोग रहा है मैं सो जाती हूँ जाने दो हुआ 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 हु सारे सासारे मामारे पपरे दो बदन एक जान हम हो गए आज एक हम खाते हैं हम ये कसम हम होंगे ना जुदा सनम तू है मेरी बस हम दम मैं हूँ तेरा जान मान आओ देखें किस मेहरम कर दूर जो हमें ए आज़ाद पंची हम दो हंसो की जोड़ी हम लगी है आग दिल में आजा मेरी बाहों में माचे आज दिल जबा होगे रिवाना दुनिया से बेगारा सासारे सासारे बाबारे पपरे सुलगते हुए तेरे बदन को मैं अपनी चाहत से बुझा दूँ सनम चानम हमदम प्रीतम किसी बद की दिर ने तू कहे तो जन्नत ले चलू शाहे तो जमी पे बना दू साथ जो तू मेरा दे दे आज तू जन्नत की मैं सेर करा दू तू जहां बोले मैं तू चलू सयां तू जो पही में वालू सयां देरे देरे किस बात की चलो मिलके सेर कर दे दो बदन एक जान हम हो गए आज एक हम खाते हैं ये कसम हम होंगे ना जुना सनम तू है मेरी हमदम मैं हू तेरी जने मन आओ देखें किस मेहरम कर दूर जो हमें है आजाद पंची हम दो हन्सो की जोड़ी हम लगी है आँख दिल में समाजा मेरी वाहो में ना जे आज दिल जबा हो क्या दिवाना हो के पागल दिवाना ऐसे तो ने छेरा मुझको भूला बैठी मैं दुनिया सारी तेरा तेरा बस सिर्फ तेरा नाम लूँ मैं तेरा तू कहे तारों को तोड़ूं बोले तो समी बेलाओं मने जो आज मेरी तू कहे तो नहीं प्रेम कहानी लिख दू बोलो मैं चहाँ अब तू तेरा साया बन जाओ तेरे मैं तेरी छाया बंजा बंजा मेरी संगनी, साथ साथ मैं चरूँगा तेरे दो बदन एक जान हम, हो गय आज एक हम खाते हैं हम ये कसम, हम होंगे ना जुदा सनम है आजग पंची हम, दो हंसो की जोड़ी हम लगी है आग दिल ने, आजा मेरी बाहों में नाचे आज दिल जवाहो के दीवाना दुनिया से बेगाना सम्विदान कहता है बे चुब बेट बे बिना पानी के साथ मर रहे हैं और यह बोले निता जी वले दम आर तरीकों तरे गाउं में पानी आ जाएगा डेली आंद्रा करनाटका में सब के पैर पकड़कर कैसे भी करके नहर में पानी ला दिया हूं अब तो खुश हो जाना जरूर आ जाएगा निता जी जरूर आ जाएगा यार गवराओं मत बहुत बहुत शुक्रिया निता जी रखता हूं पानी आ जाएगा सरकार गरिये की आड़ तारीक को पानी आएगा हमारे गाउं की नहर में आड़ तारीक को पानी आ जाएगा ये अपरण हुई मेरी पत्नी को और मेरी बेटी को घर वापस लाने के लिए मैं जूट नहीं बोल रहा हूँ इसकी वज़े से ये पानी नहीं आ रहा है मैं बहुत प्रयात्म करके मुख्या मंत्री से बार-बार मिलके मेरी जनता तकलीफ ना उठाए इस वज़े से इतना तकलीफ उठाने के बाद ये पानी आ रहा है सर मैंने सुना ये सबका कारण वो सत्या है गाव में उसकी ही वज़े से पानी आ रहा है अरे वो कैसे हो सकता है अगर नहर में पानी आ रहा है तो यह हमारी पार्टी, हमारे निता जी और मेरे लिए गर्व की बात है और यह हमारी जीत है बल्वान की जीत हुई आठ तारिक को धारा में पानी आ जाएगा ऐसा तमिलाडू की सरकार का कहना है छे अभे वो मेरी जिंदिगी के बीच में आकर प्लान करके जंडा पकड़के बिंदू डालकर रंगोली बनाकर उसमें गणपती को भी रखकर पूझा कर लिया बे उसको टपकाना होगा तपकाना होगा उसको तपकाना होगा उसको नेता जी बोलने थे कि आड़ तारी को नहर में पानी आ जाएगा मालूम पड़ा ना मेरी पत्नी और बेटी को लाकर छोड़ में क्या खोलने से कब कहां क्या आएगा ये मुझे मालूम है तरी पत्नी तरी बेटी को कब कहां छोड़ना है ये भी मुझे मालूम है मुर्क लड़का साला चात्र तुमने गड़ी तीचर की गिंते जोड़ी थी नहों क्या हुआ तब तक तो आप बीच में आगा जोड़ छोड़ भूल जा कि बीना देखे जा रहा है ये इधर आ कि मैं कोन मालूम है नाई मालूम नाई मालूम नाई अध्यापक दूद पीते बच्चों का अध्यापक कुष्टी कर रहे बे बलवान को जानते हो जानता हूं ए बलवान को जानता है इनको नहीं पैचानता है ये उसका मामा है अच्चा मामा है अध्यापक जी अभी मैं पूछता हूं देख ये अभे ये कौन सच में नहीं मालूम है नाई मालूम इनको जाने बेना गाउं में क्या कर रहा है यहीं बलवान के इकलोते मामा क्या बलवान का इकलोता मामा है सिगनल आ गया क्या वे बलवान का मामा होकर बीच रास्ते में दारू पीकर तमाशा कर रहा है मॉर्फल अध्यापक जी हम चले हैं अध्यापक जी हम चले हैं चात्र आज से दोनों की दोस्ती खात्म इस जन्द में तुम मुझे मत मिलना और मैं भी तुझे नहीं मिलूंगा आज से हम दोनों अलग हो चुके हैं नमस्ते सर जैसे मैंने बोला तो वैसा आपने कर दिया वैसे मैं भी गाओं की नहर में पाने आते ही मैं तुम्हारी पद्नी और बेटी को सुरक्षित लाके छोड़ दूँगा मैं पाने आते ही लाके माराओं की नहर में थाओं लाओंगा च्वार प्लाओंग प्लाओंग 8.6 अमाराओं 22.0 यहर ज हम लाके बाभंगभ अलाओंग क्याकर उन्या बाबगई अलाओंग धर भी यॉज नहरा उताई भी जीए ऑीॉजदित लाओंग कि जखे कि प्रत, मुओन एट Qu invthanum फबंदे मने है वे मनन कि आवकर शुह कि आवक कि व्न एक्रोप मुटने टुट हम मुटने व्ने प्रत कि प्रत्व कि ठाही जग. जा मेहा है प्रत पल्वान, दो बजे पानी या जाएगा, तुम एक बजे वहां से निकल लेगा इकाल लेगा qualityos था प्रूमी को लुब nahप अए ऐृड़ खुब हग दॉटिझ दॉटिट भी जुटिछ अरी अराइब सुटि खुटिछ, झार झारी बसित्टाइब सुटिज परिज़ जुटिछ, वस्टाइब सुटिज राइब सुटिछ, दॉटिट दिज़े हैं। ख़ ही फो हो और एपतक हो है हवआ जेजेश जह हुप जह फे हुप कर媛 दॉब खाभ हो उब हुप जह है झाल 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 झाल